राफेल की दहाड़ टैंक का प्रहार, दिखा सैन्य शक्ति और संस्कृति का संगम। चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पर कर्तव्य पथ पर देश की आन, बान और शान का नजारा दिखा। यहाँ भारत की संस्कृति की झलक भी देखने के मिली तो सैन्य शक्ति का प्रदर्शन भी हुआ। साथ ही आधुनिक युग में तकनीकों के बल पर आगे बढ़ रहे भारत की छवि भी दिखाई दी। गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य रूप से नारी शक्ति के विभिन्न रूपों के दर्शन हुए। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अन्य नेताओं के साथ आम लोगों ने भी भव्य परेड का आनंद लिया। मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल फतेह अल सीसी इस गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि रहे। इस खास मौके पर परेड में मिस्र के सशस्त्र बलों के एक दस्ते और संगीत बैंड ने भी हिस्सा लिया। मिस्र के मार्चिंग दस्ते में उस देश के सशस्त्र बलों की मुख्य शाखाओं के 144 सैनिक शामिल थे। इस दस्ते का नेतृत्व colonel Mahmoud Mohammed Abdul Fattah al Kharaswi ने किया। इस मौके पर भारतीय सशस्त्र सेनाओं के सदस्य भी मौजूद थे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सुबह दस दशमलव तीन शून्य बजे तिरंगा फहराया और राष्ट्रगान की धुन के बीच 21 तोपों की सलामी के साथ परेड शुरू हुई। इस बार 21 तोपों की सलामी पुरानी 25 लोड़ा तोप के स्थान पर 105 एमएम की भारतीय तोप से दी गई। सलामी मंच पर द्रौपदी मुर्मू की मौजूदगी में कर्तव्य पथ पर भारत की संस्कृति के विभिन्न रंगों के साथ रक्षा क्षेत्र की ताकत का प्रदर्शन किया गया। अत्याधुनिक हथियारों, मिसाइलों, लड़ाकू विमानों और जहाजों के साथ भारतीय सैनिकों के दस्तों ने किसी भी चुनौती से निपट सकने की देश की ताकत का कर्तव्य पथ पर देश की आन, बान और शान का शानदार नजारा दिखा एहसास कराया। सबसे आखिर में रोमांच से भर देने वाले युद्ध विमानों को कर्तव्य पथ के ऊपर से उड़ान भरते देखा गया। धुंध के बीच कम दृश्यता में भी 50 युद्धक विमानों के करतब देखने के लिए लोग उत्सुक नजर आए। अधिकारियों के अनुसार गणतंत्र दिवस परेड में भारतीय सैन्य उपकरणों में मेड इन इंडिया की प्रमुखता रही और यह आत्मनिर्भर भारत की भावना के अनुरूप थी। परेड में मुख्य युद्ध टैंक अर्जुन, नाग मिसाइल प्रणाली के नौ बजे प्रणाली का प्रदर्शन किया गया। आकाश मिसाइल प्रणाली के प्रदर्शन की अगुवाई लेफ्टिनेंट चेतना शर्मा ने की। सेना के मार्चिंग दस्ते में Dogra regiment, Punjab regiment, Maratha light infantry, Bihar regiment, Gorkha brigade के अलावा मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री के जवानों ने सलामी दी। गणतंत्र दिवस परेड में एक प्रमुख आकर्षण सीमा सुरक्षा बलों का ऊंट दस्ता रहा। कर्तव्य पथ पर ऊंट दस्ते को लेकर दर्शकों में खासा उत्साह देखा गया। इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय समर स्मारक जाकर शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की। इस अवसर पर रक्षा मंत्री राजनाथ सेवाओं के प्रमुख भी मौजूद थे। इसके बाद प्रधानमंत्री गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल होने के लिए कर्तव्य पथ पहुंचे। उनके वहां पहुंचने के कुछ ही देर बाद राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और समारोह के मुख्य अतिथि और मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल फतेह अल सीसी कर्तव्य पथ पर मुख्य समारोह स्थल पहुंचे। प्रधानमंत्री मोदी ने उनकी सिंह, रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट, प्रमुख रक्षा अध्यक्ष जनरल अनिल चौहान और तीनों रक्षा अगवानी की के 144 सदस्यों वाले दस्ते परेड में भारतीय नौसेना का नेतृत्व लेफ्टिनेंट कमांडर दिशा अमृत ने किया। इसके साथ ही परेड में नौसेना की झांकी भी प्रस्तुत की गई।